Hello, hi, namaste, how are you all? Here I am Manisha and welcome back to my channel Makeup with Manisha. Then today I create this makeup look using white tone powder. तो हम WhiteTone powder से अपने बेस को कैसे सेट करें और फ्लोलेस मेकअप लुक कैसे क्रिएट करें, इस video में मैं आप सबको बताने वाली हूँ। तो इस video को पूरा लास्ट तक देखें ताकि आपको पता चले कि मैंने कैसे इस लुक को क्रिएट किया है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए video को स्टार्ट करते हैं, आइए शुरू करते हैं। <laughs> तो सबसे पहले मैंने यूज़ किया है यहाँ पे, ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है avocado toner Good Vibes का, और इसका स्मेल काफ़ी अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है। तो मैं अपने फेस पे इसे तीन चार बार स्प्रे करती हूँ और इसको अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेती हूँ। हैंड से इसको डैप डैप करके अप्लाई करती हूँ, फेस एंड नेक दोनों को हाइड्रेट करती हूँ मैं। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Nybae concealer, ये मेरा फेवरेट कंसीलर है और मेरे पास ये बहुत दिन से है और मैं इसे ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये वाला कंसीलर बहुत अच्छा लगता है और ये अफोर्डेबल रेंज में काफ़ी बेस्ट कंसीलर है। इस रेंज में आपको इससे बेस्ट कंसीलर नहीं मिलेगा। ये मुझे यहाँ पे बड़ा सा पिंपल हो गया है, इग्नोर this. तो कंसीलर का यूज़ बेसिकली हम करते हैं दाग धब्बों को हाइड करने के लिए। अगर आपके डार्क सर्कल्स हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, तो आप उस पर कंसीलर अप्लाई करके आप अपने सारे दाग धब्बों, you know dark spots, dark circle सबको हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर और इसको अपने फेस पे इसको अच्छे से ब्लेंड आउट करूँगी। जो भी एक्स्ट्रा होंगे वो सारे इसमें एब्जॉर्ब हो जाएंगे और जो एक्स्ट्रा इसमें निकले हैं उसी से मैं अपने एक बार पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी कंसीलर। जो भी एक्स्ट्रा थे ब्लेंडर में सारे फेस पे अप्लाई हो गए मेरे। तो आज मैं लगाई हूँ अपने नेल पे ये नेल पेंट जो कि सिल्वर है, अपने हॉल video में जो आपके साथ शेयर की थी। फिर फाउंडेशन के लिए यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे मैं Fitme foundation मेबेलिन का, और मैं ज़रा सा लूँगी, बस इतना सा, और इसको इस तरीके से डॉट डॉट करके अप्लाई कर लेना है और नेक पे भी अप्लाई करना है। मेकअप करते समय आप इस बात का ध्यान रखिए कि आपका फेस आपके नेक के साथ मैच करे और आप अपने नेक को भी प्रॉपर मेकअप के साथ ऐड करें, वरना आपका फेस अलग दिखेगा और आपका नेक अलग दिखेगा तो अच्छा लुक नहीं लगेगा। इसको एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अच्छे से ब्लेंड आउट कर लूँगी। तो आज मैं यूज़ कर रही हूँ ये WhiteTone powder. आज मैं कोई कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ नहीं कर रही, कोई ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ नहीं कर रही। आज मैं ये WhiteTone powder use कर रही हूँ। बस इस तरीके से अपने हाथ में लूँगी और एक ब्रश की हेल्प से जैसे कॉम्पैक्ट यूज़ करती हूँ उस तरीके से इसको यूज़ करूँगी। तो मेन रीज़न था ये बताने का आपको कि अगर आपके पास कोई कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं है या फिर कोई ट्रांसलूसेंट पाउडर नहीं है तो आप अपने रेगुलर बेस पे WhiteTone powder से भी आप अपना मेकअप फ्लोलेस कर सकते हैं। ये वर्क करता है, बहुत अच्छा है, पूरा Matte finish look देता है। तो आई मेकअप के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अपने आई शेडो पैलेट से ये लाइट ब्राउन आई शेडो, जिसे मैं अपने क्रीज एरिया पे अप्लाई कर रही हूँ एक ब्रश की हेल्प से और फिर इसको एक ब्लेंडिंग हेल्प की, ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर दूँगी। मैं यहाँ पे थोड़ा जूम कर दी हूँ ताकि आप अच्छे से देखो, प्रॉपर सीखो। जिसको नहीं पता है वो जाने, जिसको पता है वो देखे। मेन रीज़न है मेरा आपको इस video के थ्रू आपको सिखाना। अगर आप मेरी video देख के ज़रा सा भी कुछ सीखते हैं, आपको लगता है कि जो चीज़ आपको नहीं पता था वो आपको पता चला और आपको video अच्छा लगता है तो प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर करिएगा। इससे पता ये चलता है कि मैंने जो मेहनत किया आपको सिखाने के लिए वो मेरा सक्सेस हो गया। फिर मैं उसी आई शैडो पैलेट से ये थोड़ा सिमरी शेड पिक की हूँ और इसे अपने पूरे आई लीड पे अप्लाई की हूँ छोटा सा फ्लैट ब्रश की हेल्प से। और इसको ऐसे डैप डैप करके मैं जूम करके दिखा रही हूँ आपको, देखो इसको थोड़ा सा डैप डैप करके अप्लाई करो, रगड़ना नहीं ज़्यादा, थोड़ा सा ब्लेंड आउट करना है। उसके बाद मैं ये एंगल ब्रश की हेल्प से वही लाइट ब्राउन शेड को लेके अपने लोअर लैश लाइन पे स्मच आउट कर रही हूँ ताकि मेरा आई मेकअप कंप्लीट लगे। स्मच आउट अगर आप करते हो तो आपका ऊपर वाला आईलिड और नीचे वाला लोअर लैश लाइन कंप्लीट लगेगा, इवन टोन लगेगा, एक जैसा मेकअप लुक आपका दिखेगा। फिर एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अच्छे से इसको ब्लेंड आउट कर दिए। यहाँ आईब्रो फिल के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्राउन और ब्लैक आई शैडो को मिक्स करके पिक किया है मैंने उसी आई शैडो पैलेट से और इसको अच्छे से एंगल दे के शेप आउट कर ली हूँ मैं ताकि मेरा नेचुरल आईब्रो लगे। वैसे मेरे आईब्रो घने हैं, अगर मैं इसको फिलअप ना करूँ फिर भी मेरा चल जाता है, पर मैं कर लेती हूँ, करना अच्छा लगता है। फिर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का आईलाइनर, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है, जो आपको हर मार्केट में इजीली अवेलेबल मिल जाएगा, आप इसे आसानी से परचेज कर सकते हो। और यहाँ मैं थोड़ा सा विंग की क्रिएट कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं है, बस थोड़ा सा विंग क्रिएट कर रही हूँ और इसको अपने आईज़ पे अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। आप आईलाइनर अप्लाई करना भी आराम से सीख सकते हो। वैसे मैं कोशिश करूँगी कि एक कंप्लीट आईलाइनर लुक के लिए एक video बनाऊँ जो कि आप सबको लिए हेल्पफुल हो। फिर मैं यहाँ मस्करा यूज़ कर रही हूँ मार्स का और इसे मैं अपने लैश लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ और इसी मस्कारा को ना मैं अपने <laughs> आईब्रो पे यूज़ कर रही हूँ आई शैडो को फिक्स करने के लिए जो मैंने यूज़ किए थे। रेगुलर बेस में मैं मेकअप करती हूँ तो सिर्फ अपने मस्करा को ही अपने आईब्रो पे अप्लाई कर देती हूँ, मेरा आईब्रो सेट हो जाता है। फिर मैं लोअर लैश लाइन को भी मस्करा कर रही हूँ ताकि ये लोअर लैसेज भी पॉप आउट हो जाए और आई का कंप्लीट लुक उभर के आए। अब मैं ये मीडियम ब्राउन शेड पिक कर रही हूँ अपने फेस को कंट्यूर करने के लिए और इस तरीके से मैं पाउट करके अपने फेस पे कंट्यूर अप्लाई करती हूँ। ऐसे पाउट करने पे ना आपका जो ओरिजिनल कंट्यूर शेप होता है वो आपको दिख जाएगा, तो कोई मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं होती है कि मैं कहाँ से कंट्यूर करूँ। फिर मैं ये लाइट ऑरेंज शेड लेके अपने फेस को एज अ ब्लश कर रही हूँ।
तो स्माइल करते हुए अपने फेस को इस तरीके से ब्लश कर लेना है। आपको लग रहा है अगर मेरा video आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल है या फिर आप मेरी video देख के थोड़ा भी नॉलेज अचीव कर रहे हैं, अगर मैं आपको समझाने में थोड़ा सा भी सक्षम हो रही हूँ तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को Subscribe करिए, क्योंकि मैं भी अभी जर्नी स्टार्ट की हूँ तो आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे। तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल हो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज हो, मैं video में ऐड कर सकूँ आप लोगों के लिए। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर, जो कि मेरा all time favourite highlighter palette है। उसी पैलेट से मैं आज ये हाईलाइट कर रही हूँ। एज़ मैं नोज़ पे कर रही हूँ, टिप पे कर रही हूँ, नोज़ के टिप पे। आप यहाँ पे अप्लाई करोगे ना हाइलाइटर तो आपका नोज़ काफ़ी हाईलाइट करेगा। पूरे फेस में तो आईज़ और नोज़ ही तो है जो बोल्ड आउट करता है, और आप लिपस्टिक लगा लो तो आपका लिप्स बोल्ड आउट होगा। तो मैं यहाँ ब्रोबोन पे अप्लाई कर रही हूँ। आईब्रो के नीचे का जो एरिया होता है उसे ब्रोबोन कहते हैं। तो वहाँ भी हाईलाइट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वहाँ पे हाईलाइट करने से आई पॉप आउट होता है, आई मेकअप उभर के आता है। फिर इसको ऐसे फिंगर पे थोड़ा सा लेके और ये इनर कॉर्नर पे मैं ऐसे टैप कर देती हूँ ताकि आइज़ का जो इनर कॉर्नर हो वो लाइट करे। और इसको थोड़ा सा फिंगर से स्मच आउट कर दीजिए ताकि ये ना ब्लेंडेबल लगे, ऐसा ना लगे कि वहाँ पे कुछ रखा हुआ है। थोड़ा सा फिंगर से ब्लेंड आउट कर दीजिए। अब ये कंप्लीट हो गया। बहुत अच्छा लुक आ रहा था, पता नहीं कैमरे में कैप्चर हो रहा है या नहीं। अब मैं एक टिप बताती हूँ आपको, ये है क्यू टिप। और जहाँ जहाँ मुझे मस्करा लगाते वक्त थोड़ा फॉल आउट हो गया था, इधर उधर जो लग गया था, उसको उस एट अ राइट टाइम उसी समय मत पोंछिए, वरना आपके फेस पे पूरा इधर उधर हो जाएगा ब्लैकिश ब्लैकिश। उसको सूखने दीजिए। जब ये सूख जाए, आपका मस्करा हो या लाइनर, जब ये सूख जाए तो उसको एज अ क्यू टिप लीजिए और इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे हल्का हल्का करके ब्लेंड आउट कर दीजिए। ये पूरा क्लीन हो जाएगा, परफेक्टली क्लीन हो जाता है, कोई स्मच नहीं रहता, कोई दाग नहीं रहता, परफेक्टली क्लीन हो जाता है। अब मैं यहाँ लिपस्टिक के लिए यूज़ कर रही हूँ ADS का ये ब्राउन शेड है, जो कि मेरा ग्लॉसी में है, मैट मैट नहीं है मेरा ये लिपस्टिक। और इसको मैं मैट बना लेती हूँ <laughs> जब मुझे बनाना रहता है, तो मैं कुछ इस तरीके से अपने लिप्स पे शेप आउट करके लिपस्टिक लगा लेती हूँ। तो आप लोग क्या कर रहे हो यार, वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज़ Subscribe करो, सपोर्ट करिए मुझे, आपकी सपोर्ट के इस वक्त बहुत ज़रूरत है। चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ाइए, शेयर करिए फ्रेंड लोग से।
share करवाइए, लाइक करवाइए। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। आप इसको रिक्रिएट करिए आप अपने फेस पे और देखिए कैसा टर्नआउट होता है। अगर अच्छा टर्नआउट होता है, आप कर पाते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। <laughs> उम्मीद है आप सबको अच्छा लगेगा। Thank you for watching, love you all. फिर मिलती हूँ आप सबके साथ एक अपने नए video में। तब तक के लिए बाय।